तो क्या पतीस साल बार भी सोच बदल नहीं पाई बहुत बड़ी बड़ी बाते करने वाले लोग अब चुपी साधे बैठे हैं दा कश्मीर फाइल साई तो लोगों ने कहा कि ऐसी फिल्म की जुरत क्या थी ये तो आपस में रणा रही है लेकिन आज आज कश्मीर से जो तस्वीर सामने आई वो बहुत कुछ बता रही है नमस्कार स्वागत है आपका एड़्वाइन से इडिया पर मैं हुन अफीन चोगा जम्मू कश्मीर की सबसे बड़ी मस्जिद है जामिय मस्जिद जहां शुकरवार को आजादी और भारत विरोधी नारों से वो जगा गूँच उठी जुमे की नमाज के लिए जमावी फीड के बड़े हिस्से को आतंग समर्थक और आजादी के नारे लगाते सुना गया जामिय मस्जिद में लगे नारों की एक वीडियो क्लिप इन दिनों खूब वायरल हो रही है इसमें कई नारे लग रहे हैं वीडियो क्लिप में सुना जा सकता है कि एतिहासिक जामिय मस्जिद में जुमे की नमाज के दौरान खूब नारे लगे उसमें कहा गया हम क्या चाहते हैं आजादी साथी वहाँ पर धार्मिक नारे भी लगाई गए जो साब तोर पर सुने जा सकते हैं अनुचे 73 हटने वाद से प्रदेश को मुख्यधारा में लाने की कोशिशे खूब तेज हुई लेकिन कल जाम्य मस्जिद में जो कुछ हुआ उस पर सवाल अब उठने लगे जाम्य मस्जिद को शिर नगर की सबसे बड़ी मस्जिदों में से एक माना चाहता है यहाँ पर कश्मीरी पंडितों के पलायन से पहले भी इसी फरकार की नारेवाजी हुई थी इस नारेवाजी का वीडियो वायरा होने के बाद लोगों ने सोशल मीडिया पर 1990 के दौर को याद करना शुरू कर दिया यह मस्जिद अलगाववादी नेता मीरवाइज उमर पारुख के अधीन है मीरवाइज पर घाटी में आतंकवाद को फंड करने का मामला भी जबरदस्तरी केस चल रहा है मैं वेकरंजन अगनी हुतरी ने भी वायरल वीडियो को ट्वीट कर लिखा है हर घर से बुरान वाने निकलेगा का मतलब है हर घर से आतंकवादे निकलेगा क्या यह सच है या कोई प्रॉपोगेंडा समसकते हैं आपको बता दें कि मस्जिद में नारे बाजी करने वाले एक व्यक्ति को गिरफतार किया जाने की भी रिपोर्ट सामने आई है इस तानिय मीडिया की रिपोर्ट्स के मुताविक जामे मस्जिद के अंदर नारेबाजी करने के आरोप में एक प्यक्ति को शिरनगर पुलिस ने गिरफतार किया है इस संबन में IPC की धारा 124 से 447 के तहर FIR संक्या 16 वटे 2020 के तहर 9 टटा में मामला दर्ज किया गया है वह आपको देखना चाहिए कि अब जनता क्या बोल रही है वो क्या राय रखनी है अपनी आये दिखाते हैं तन्बीर श्रफ कहते हैं सबाब जेसो की महरवानी है शबनमशे कहते हैं इन जाहिलों ने ही हमारी पूरी कौम को बदनाम कर दिया है एक और शक्स कहते हैं यह बहुत चिंता जनके लेकिन सरकार इन ताक्तों के साथ जब खड़ा होती हैं तो हिंदूों का ही नरसनहार होता है ऐसी मस्जिदों को बंद कर देना चाहिए जहाँ पर भी देश विरोधी नारे लगते हों और नारे लगाने वालों पर UAPA के दैत मुकदमा दर्ज करके जेल में डाला जाना चाहिए तो देखा आपने आखिरकार वहाँ पर लोग अपनी क्या राय रख रहे हैं आप भी अपनी राय रखे हैं और लगातार चूड़ रही है प्राइन सिंद्यक साथ नमस्कार